YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
अब बात करते हैं हरियाणा के राजनीतिक घमासान की। बिल्कुल एक तरफ जहां देखें तो इनेलो की ओर सबकी नजरें हैं, क्योंकि गठबंधन को लेकर बीएसपी से लगातार चर्चा में इनेलो पार्टी है, तो वहीं आज कार्यकारिणी की बैठक भी थी। बड़ी खबर आपको ये बता दें कि इनेलो कार्यकारिणी के बाद अभय चौटाला ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है। कई बातें, कई मुद्दों पर उन्होंने चर्चा की है। मीडिया कर्मियों से उन्होंने बातें की हैं, कई सवालों के जवाब भी दिए। इनेलो बीएसपी के गठबंधन को भी अटूट उन्होंने बताया है। इसके अलावा पिरथी नंबरदार को लेकर भी अभय चौटाला का रिएक्शन सामने आया। पिरथी नंबरदार इनेलो में था और इनेलो में रहेगा। सवाल इसलिए उठ रहा है क्योंकि जेजेपी की जनसभा में दिखाई दिए पिरथी नंबरदार। अजय चौटाला को गद्दार करार दिया गया है। अपने ही भाई को गद्दार कहते नजर आए अभय चौटाला। हिसार में दुष्यंत ने जनसभा की है। पिरथी नंबरदार रहे हैं जनसभा में मौजूद, तस्वीरों में दिखाई भी दिए हैं। आपको बताएंगे भी कि Khabrain Abhi Tak से खास बातचीत में उन्होंने क्या कहा है। इनेलो कार्यकारिणी की बैठक से नदारद रहे हैं। सवाल यही उठ रहा है कि क्या मोह भंग हो गया है इनेलो से अब पिरथी नंबरदार का? क्या जेजेपी अब भाग गई है? और जेजेपी भाई है तो क्या जींद उपचुनाव के बाद भाई है? क्योंकि वहां देखा गया कि जेजेपी को तो भरपूर वोट मिले, लेकिन इनेलो का लगभग जींद उपचुनाव में सुपड़ा साफ हो गया। वोट नामात्र मिले, जमानत जब्त हुई और किरकिरी भी इनेलो को हुई। और उसके बाद सवालों के घेरे में इनेलो पार्टी भी कि क्या जनाधार पहले से कम हुआ है, और इसी की चिंता में नजर आते हैं अभय चौटाला। हालांकि आज फिर से जोश भरने का काम करने की कोशिश करते हुए दिखाई दिए प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए, जो इनेलो के अब भी ईमानदार कार्यकर्ता हैं। ईमानदार कार्यकर्ता इसलिए क्योंकि इतना कुछ होने के बावजूद भी अब भी इनेलो में टिके हुए हैं, उन्हें ईमानदार कार्यकर्ता कह सकते हैं इनेलो के, और अभय चौटाला खुद भी ये मानते होंगे। लेकिन जरूर अपने विरोधियों पर भी निशाना साधते आज नजर आए हैं। जींद उपचुनाव पर भी उन्होंने प्रतिक्रिया दी है। जींद उपचुनाव को लेकर उन्होंने ये तक कहा कि हम चुनाव आयोग से तमाम सबूतों को लेकर उनके पास जाएंगे और कहेंगे कि जींद उपचुनाव को रद्द किया जाए। ओपी शर्मा इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद थे, उनसे ही जान लेते हैं कि निचोड़ इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का क्या रहा है और हर पहलू पर फिर चर्चा करेंगे। ओपी शर्मा, आपसे जानना चाहेंगे प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो बड़े मुद्दे रहे, जो अभय चौटाला की जुबान पर थे, वो क्या-क्या थे? खासकर पिरथी नंबरदार के बारे में भी जानना चाहेंगे। क्या अब भी शंका बनी हुई है कि वो है कि इनेलो में नहीं है?
देखिए कमल, अगर आज की मीटिंग की बात करें तो ये हर बीजे जो इनेलो स्टेट लेजिस्लेटिव कमेटी की जो बैठक थी, जींद उपचुनाव के बाद ये पहली बैठक हुई थी। इस बैठक में मुख्यतः दो बातों पे फोकस किया गया था। पहला तो ये कि जींद उपचुनाव में जो हार है उसका मंथन किया गया, वो कार्यकर्ताओं के हार के कारणों के बारे में बताया गया और आगे उनमें जोश भरा गया कि वो किस तरीके से काम करें। इसके अलावा पार्टी कार्यकर्ताओं को सोशल मीडिया पर एक्टिवेट होने की बात भी कही गई। साथ ही कार्यकर्ताओं को अभय सिंह चौटाला ने यह भी कहा है कि यदि आपके अभय सिंह चौटाला ने कहा कि जींद में कुछ ऐसे ऐसे बूथ भी थे जिनमें उनके प्रत्याशी को एक वोट भी नहीं मिला। इसको लेकर उन्होंने अपने कार्यकर्ताओं को निर्देश दिए हैं कि वे ऐसे लोगों से एफिडेविट लें जो ये कहते हैं कि उन्होंने इनेलो के पक्ष में वोट दिया था। उसके बाद वो उन सभी एफिडेविट्स को इकट्ठा करके चुनाव आयोग को अपनी शिकायत दर्ज करवा के पूरे मामले की जाँच करवाना चाहेंगे। इसके अलावा पार्टी के कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए वरिष्ठ नेता वरिष्ठ नेताओं ने उनको हार बुलाकर बल्कि बीजेपी की जो नीतियों में जो कमियाँ हैं या बीजेपी की असफलताएँ हैं उनके बारे में विस्तार से बताया कि आप इन इन मुद्दों को लेकर जनता के बीच में जाएं और अपनी पार्टी का काडर बनाएं। जी कमल।
पिरथी नंबरदार पर अब बात करेंगे, क्योंकि हमने दर्शकों को कहा है कि तमाम जो पहलू हैं उनको समझाएंगे हम, इसलिए बड़ी खबर की बात भी कर रहे हैं। आ, क्या लगता है कि नरवाना से पृथ्वी नंबरदार आते हैं, इनेलो की ओर से मजबूती भी अपनी तरफ से पेश करते हैं, जनाधार उनका भी है, लेकिन क्या लगता है कि जेजेपी में जा सकते हैं, क्योंकि तस्वीरें ऐसे ही देखने को मिली है। सवाल भी किया गया अभय चौटाला से, जो जवाब आया उसके मायने क्या है? ओपी
देखिए कमल, अगर गोहाना रैली के बाद इनेलो में जो घमासान मचा था वो घमासान जारी है। पार्टी का टूटना, नेताओं का इधर से उधर जाना, इस तरह के जो कवायद हैं वो जारी हैं। और इसी कवायद के बीच में आज नरवाना से जो पृथ्वी सिंह नंबरदार इनके विधायक थे वो भी हिसार में जेजेपी में शामिल हो गए हैं। ये जेजेपी में शामिल होने वाले।
ठीक है, इस पर ओपी आप बने रहिए हमारे साथ, ग्राउंड पर ही चलते हैं, हिसार चल लेते हैं, वहीं मौजूद थे पृथ्वी नंबरदार भी। विकास बिश्नोई हमारे ब्यूरो चीफ जुड़ चुके हैं हिसार से। विकास, क्या मायने आज जो तस्वीर दिखाई दी हिसार में, पृथ्वी नंबरदार क्या जेजेपी के साथ जा सकते हैं? क्या उनसे जो आपने बातचीत की उनमें आपको लगा कि वाकई में इनेलो को अब अलविदा कह रहे हैं? क्योंकि अभय चौटाला चंडीगढ़ में कहते नजर आए हैं कि ऐसा कुछ नहीं है, पृथ्वी नंबरदार आज भी पार्टी में है और आगे भी रहेगा।
देखिए, चंडीगढ़ में बैठकर जो भी बातें होती रहे वो मायने नहीं रखती है। जरूरी होता है विधायकों के साथ तालमेल, विधायकों की बातें मानना, उनके काम करवाना, और शायद यही वजह थी क्योंकि पृथ्वी नंबरदार से हमने खुद बातचीत की, खास बातचीत की उन्होंने Khabrain Abhi Tak से सीधा सीधा यही कहा कि मैं मैंने जन भावनाओं की कद्र की है। नरवाना के लोगों की ये इच्छा थी कि अब मुझे।
फिर से संपर्क करेंगे विकास बिश्नोई से, क्योंकि अहम जानकारी वो लगातार दे रहे हैं। ओपी शर्मा के पास फिर से चलते हैं, क्योंकि एक तरफ हमारे संवाददाता ओपी शर्मा थे चंडीगढ़ में अभय चौटाला की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर और जो कार्यकारिणी की बैठक थी इनेलो की उस पर नजर गड़ाए हुए थे, तो दूसरी तरफ दुष्यंत चौटाला की जनसभा में मौजूद थे विकास बिश्नोई। फिर से ओपी आपके पास आते हैं, पृथ्वी नंबरदार की हम बात कर रहे हैं। देखिए, गठबंधन को लेकर ओपी शर्मा लगातार कयास लगाए जा रहे हैं कि टूटेगा कि साथ रहेगा। गठबंधन पर अब चर्चा कर लेते हैं, पृथ्वी नंबरदार की बात करेंगे विकास बिश्नोई से, क्योंकि अहम जानकारी वो दे रहे थे, क्योंकि खास बातचीत भी की है Khabrain Abhi Tak ने। गठबंधन को लेकर क्या कहा है, क्या आश्वास देखते हैं कि गठबंधन बरकरार रहेगा इनेलो और बीएसपी का?
देखिए कमल, अगर गठबंधन के साथ के बारे में बात की जाए तो जो अभय सिंह चौटाला हैं वो गठबंधन को लेकर बातें करने से बचते हुए नजर आए। उन्होंने हालांकि ये जरूर कहा है कि आप एक बीस बसपा के किसी बड़े नेता का स्टेटमेंट आप दिखाइए कि गठबंधन टूट गया है, ये तो मीडिया का कयास है जो लगाए जा रहे हैं। जब अभय सिंह चौटाला जी से ये पूछा गया कि आप दिल्ली में मायावती से मिलने गए थे तो उन्होंने कहा था हाँ बिल्कुल मिले हैं, बातें हुई हैं, लेकिन जब जो बातें हुई वो आपको साझा तो नहीं की जा सकती हैं।
जी। हम्म। हम्म।
हमारा गठबंधन जो था वो लोकसभा और विधानसभा चुनाव के लिए हुआ था।
ठीक है, लगता है कुछ ना कुछ गड़बड़ी तो है, जरूर कोई बातें हैं जिनका निष्कर्ष अभी तक नहीं निकला है। जल्दबाजी में कुछ भी कहना गलत होगा। हालांकि जो अभय चौटाला है वो ये नहीं मानते हैं, वो कहते हैं कि अटूट गठबंधन है। फिर से विकास बिश्नोई के पास चलेंगे, हमारे साथ जुड़ चुके हैं। विकास, अपनी बात पूरी कीजिए, कुछ अहम जानकारी आप दे रहे थे। चलिए, हमारा जिम्मा है कि आपको सटीक जानकारी दें, इसलिए हम इंतजार आपको करवा रहे हैं जरूर, क्योंकि विकास
मैंने सुनी है, उसके बाद मैंने ये फैसला लिया है।
जी विकास, अपनी बातें पूरी कीजिए।
देखिए, नंबरदार ने नंबर कम दिए हैं कल इनेलो के विधायकों के, जितने विधायक उनके पास थे, एक टिकट और कट गई है, सीधा सीधा समर्थन दिया है। और खुद दुष्यंत चौटाला के पास, क्योंकि कार्यकर्ताओं की एक मीटिंग थी यहाँ आज अर्बन स्टेट के अंदर, यहाँ वो पहुंचे थे, सीधा समर्थन दिया है। और कहीं ना कहीं संकेत भी दिए हैं कि अगर यहाँ से मौका मिलता है, क्योंकि नरवाना की जनता के ये रुझान था कि जेजेपी की तरफ अब बढ़ा जाए, अगर आगे हम चाहते हैं कि आप आगे यहाँ से विधायक बने, हम आपको यहाँ से चुने, अगर यहाँ से आपको खड़ा होना है और हम आपको चुने तो आपको रास्ता बदलना होगा, जिस पार्टी के अंदर आप हैं वो आपको छोड़नी होगी, क्योंकि अब जन समर्थन जेजेपी के साथ है।
चलिए, कुछ तकनीकी खामियां हैं, जरूर फिर से चलेंगे अगर कोशिश होगी हमारी उनसे जुड़ने की। लेकिन आपको ये भी बता दें कि पिरथी नंबरदार से हमने खास बातचीत भी की है, वो भी आपको सुनाएंगे, क्योंकि अहम उसी बातचीत में सब कुछ है जानकारी। अभय चौटाला चंडीगढ़ में मौजूद थे, दूसरी तरफ पिरथी नंबरदार जो कि इनेलो के विधायक, वो दुष्यंत चौटाला की जनसभा में जाते हैं। अब देखिए, सबसे बड़ी बात यह भी है, देवीलाल की विरासत को लेकर यह लड़ाई है। एक पार्टी के दो फाड़ हो जाते हैं, एक तरफ जेजेपी, एक तरफ इनेलो। जींद उपचुनाव में यह मालूम हो जाता है कि जींद की जनता किसके साथ है, क्योंकि सभी को ये मालूम भी है, सभी ने नतीजे भी देखे हैं कि जींद में इनेलो को कितने वोट मिले और जेजेपी को कितने वोट मिले हैं। लेकिन देखना होगा कि जेजेपी और इनेलो के बीच जो ये राजनीतिक लड़ाई है वो किस कदर आगे बढ़ती रहती है।